जज्बा है तो एम्बिशन तुम्हारे लिए है। और जीत और हार जैसा कुछ होता ही नहीं जीवन में। हर वो आदमी जो आपकी मुसीबत में आपको याद करता है वो आपका दोस्त है। लाइफ गेम है sir. Middle class, lower middle class के लोगों को इस शब्द को मानना ही नहीं चाहिए। तो ये वर्ड जो डिफीट है ये Conspiracy है। जज्बा जो है ना, जज्बा, टेम्परामेंट जिसके पास नहीं होता ना, मैं तो मानता ही नहीं कि जैसे मैं लोगों से मिलता हूं तो मैं एक चीज उनमें चेक करता हूं कि जज्बा है, जज्बा है तो एम्बिशन तुम्हारे लिए है। नौकरी तो सभी करेंगे, 98% लोग दुनिया में नौकरी करेंगे, पर नौकर मेंटेलिटी का होना, नीत्शे यही तो कहता है, master morality and slave morality. Frederick William Nietzsche कहता दुनिया में दो ही तरह के लोग हैं, मास्टर मोरालिटी और गुलाम भी है ना तो अदा रहेगी उनके अंदर, एक टाइम बीइंग के लिए गुलाम हो सकते हैं, मेंटेलिटी नहीं चेंज होगी। जंगें तो जीती ही जाएंगी सर, और जीत और हार जैसा कुछ होता ही नहीं जीवन में। Life is a game, simple. Life is a game. हमारे जो पहले टीचर रहे मेरे पिताजी, उन्होंने बड़ी सारी बातें मुझे सिखाई। अक्सर मैं उनका नाम लेता हूं, श्री माता प्रसाद ओझा जी, पोस्ट ऑफ मास्टर रहे, पोस्ट ऑफिस पोस्ट मास्टर से रिटायर हुए गोंडा हेड ऑफिस से। रिटायरमेंट तो वो हुए वजीरगंज पोस्ट ऑफिस से, लेकिन बड़ी आम सी जिंदगी शुरुआत की, बड़ी कॉमन सी जिंदगी उन्होंने शुरुआत की। शायद जैसा कि वो मुझे बताते हैं कि मेल बॉय हुआ करते थे, मेल डिलीवर किया करते थे, मेल प्यून हुआ करते थे और तार मैसेंजर हुआ करते थे, फिर पोस्टमैन थे, फिर डिपार्टमेंटल एग्जाम देते चले गए और ग्रोथ होता चला गया। तो मुझसे कहते थे कि बेटा देखो, जीवन में मैं तो बहुत कुछ नहीं कर पाया, शायद मैं उतनी हिम्मत नहीं जुटा पाया, लेकिन उन्होंने कुछ चीजें मुझे सिखाई। उनमें से एक ये भी कहा, कहा ये जो डिफीट वर्ड है ना, डिफीट कुछ दुनिया में वर्ड बनाई है, एरिस्टोक्रेसी ने बनाया है। जो शाही वर्ग है ना, इसने कुछ शब्द बनाए हैं, ये खुद तो नहीं मानती। जैसे राहुल जी हैं, इतने इलेक्शन हार चुके हैं, उनके नेतृत्व में कांग्रेस हार चुकी है, लेकिन फिर भी लड़ते हैं। वहीं पर एक कॉमन लड़का आईएएस का पहला प्रीलिम्स देता, फेल हो जाता है, वो डिप्रेशन में चला जाता है। तो ये वर्ड जो डिफीट है, ये Conspiracy है। इस वर्ड, कुछ वर्ड है दुनिया में, उनसे आप बचिएगा। डिफीट जैसा कुछ भी नहीं होता, कुछ भी नहीं होता। When you are struggling, struggle is a very good thing in life. No one will be there in your life and that's very good. तपस्या करते वक्त कहां लोगों की जरूरत है? है ही नहीं। Buddha is wandering in entire northern India, पूरे उत्तर भारत में बुद्ध घूम रहे हैं। जब वो घूम रहे हैं उस वक्त एक दो लोगों का नाम सामने आता है। वो बच्ची जो है गया में जिसने उन्हें दूध और चावल खिलाया, बाकी किस, कौन मिला, किससे मिला पता ही नहीं। पर जब बुद्ध अचीवमेंट करके आते हैं बाहर, फिर तो जो होड़ मस्ती है, बिंबिसार, अजात शत्रु, आनंद, उनकी वाइफ। सर ये लॉ है सर, इसमें डरने की कोई जरूरत नहीं है, दुखी नहीं होना है सर। जब आप यहां हो, स्ट्रगल कर रहे हो, कोई नहीं होगा सर आपके साथ, होगा ही नहीं सर। उस वक्त एक दो लोग होंगे, रेयरिटी ऑफ रेयर। जैसे मैं अपने पिताजी को बोलता हूं, जैसे मेरी वाइफ है श्रीमती मंजरी ओझा जी, उन्होंने स्ट्रगल में भरपूर साथ दिया मेरा। मतलब अगर हम चावल उबाल के खाते रहे तो वो भी खाती रही। हमारे पास पैसा नहीं था कि हम उन्हें एसी में भेजें, तो वो जनरल में ही जाती थी दिल्ली से। बहुत कम लोग होते हैं सर, वो डरने की बात नहीं होती सर, अच्छा है। इसीलिए बहुत बड़े घर के जो लोग होते हैं ना, बहुत पैसे वाले घरों के लोग जो होते हैं, बहुत पावरफुल घर के जो लोग होते हैं, वो बहुत लोगों से घिरे हुए होते हैं। That is the biggest distraction when you are struggling. अगर आपकी, आप देखिए इस बात को गौर करें कि जितने ऊंचाई नीचे तबके से लोग ऊपर उठकर जितने ऊंचा पहुंच जाते हैं, उतना आमतौर पर एरिस्टोक्रेसी के लोग नहीं पहुंच पाते। लालू जी उसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, मुलायम सिंह यादव जी उसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। एज अ पॉलिटिशियन वो कैसे थे वो मुझे नहीं पता, उस पर मैं चर्चा नहीं करूंगा। मायावती जी उसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, क्योंकि जितने लोग आपके पास रहेंगे उतना डिस्ट्रैक्शन। अगर आप आईएएस की तैयारी करते हैं और दस दोस्त हैं आपके, आप खतरे में हैं सर, हो ही नहीं सकते। पंद्रह दोस्त हैं, बीस दोस्त हैं, पच्चीस दोस्त हैं, हो ही नहीं सकते सर। एक होगा कोई जो आपको हर हफ्ते फोन करके बोलेगा, यार आज बाजार में जा रहे थे, पंडित जी मिले थे, तुम्हारा नाम बताए, बोला प्रॉपर आईएएस, भले उसे कोई ना मिला हो। हर वो आदमी जो आपको उत्साह दे रहा है वो आपका दोस्त है।
हर वो आदमी जो आपको उत्साह दे रहा है, हर वो आदमी जो आपकी मुसीबत में आपको याद करता है, वो आपका दोस्त है। ये सब पैरामीटर्स हैं सर। वो जो शराब पे आपको बुला रहा है वो तो दोस्त है ही नहीं सर, उसका तो डायरी से नाम ही काट दीजिए, पॉसिबिलिटी ही नहीं। बुला रहा है, इनवाइट कर रहा है। जो आपको जूस पीने के लिए बुला रहा है ना कि यार Avadh Ojha आ जाओ शाम को, आज दस ग्लास अनार का जूस पिएंगे, वो दोस्त है सर। जज्बा होना चाहिए सर। लाइफ गेम है सर, गेम जज्बे पे ही खेला जाता है। डिफीट जैसी कोई चीज होती नहीं। ऑस्ट्रेलिया ने चार चार वर्ल्ड कप लगातार जीते, हार गए, फिर जाके सबने सुसाइड कर लिया। नहीं, middle class, lower middle class के लोगों को इस शब्द को मानना ही नहीं चाहिए, मानना ही नहीं चाहिए कि डिफीट जैसी कोई चीज होती है। लोग हंसेंगे आपके ऊपर, बिल्कुल हंसेंगे। People have the right to laugh. जब आप बड़ी बड़ी बातें करोगे, जैसे कभी कभी मेरे पास ऐसा होता था कि एक रुपए जेब में नहीं, मैं हवाई जहाज खरीदता था, आज भी खरीदता हूं, आज भी खरीदता हूं सर। डिफीट जैसी कोई चीज नहीं होती sir. It's a word created by aristocracy to confuse common people. उस कॉमन में से जो कोई आदमी इसे समझने लगता है वो बाहर आ जाता है उससे। अंबेडकर बाहर आ गए, गांधी बाहर आ गए, कलाम बाहर आ गए, लिंकन बाहर आ गए। सब नहीं आ पाते सर, सबको समझ में ही नहीं आता। लोग हंसेंगे मेरे ऊपर, हंसने दो। हम कौन सा मुगल खानदान से हैं कि लोग हंसेंगे तो हमारा कुछ बिगड़ जाएगा। और अगर आप हैं तो फिर आप चिंता करिए, हम तो नहीं थे। डिप्रेशन से लोगों को बाहर निकालना है, डिप्रेशन से लोगों को बचाना है। गेम चलता रहेगा सर।